नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज मैं आप लोगों के लिए एक नया लेक्चर लेकर आया हूं, आचार्य भरत मुनि का रस सिद्धांत। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मेरा जो लेक्चर होता है वो अपने आप में पूरा कंप्लीट होता है, सेल्फ सफिशिएंट होता है, इसलिए मेरा अनुरोध है कि इसे पूरा अंत तक जरूर देखें, क्योंकि आपको पता है कि मैं प्रयास करता हूं कि जो भी कंटेंट मैं यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ, जो भी सामग्री आपको दे रहा हूँ, वो अपने में पूरा रहे और आपको कहीं इधर उधर भटकना ना पड़े। तो इसके लिए क्या है, बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है मुझको। लेकिन इसके बाद मैं आपको नोट्स भी देता हूँ। कई छात्रों को यह भी शिकायत रहती है कि मेरे स्क्रीन के जो फॉन्ट्स हैं छोटे दिखाई दे रहे हैं, तो आपसे मेरी गुजारिश है कि आप अपने उसको जूम करके पढ़े पढ़ें। और इसके बाद मैं नोट्स भी दे देता हूँ आपको पी डी एफ। और आज आप लोगों के लिए एक खुशखबरी भी लेकर आया हूँ मैं, जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। आप लोगों की सुविधा के लिए मैंने एक वेबसाइट बनाई है और जिसका नाम है हिंदी शिखर। तो इसको आप जाकर जरूर देखें और वहाँ पर भी मुझे फॉलो करें। और इस वेबसाइट का जो एड्रेस है यहाँ पे मैंने दे दिया है, W W W dot Hindi Shikhar dot com. अब आप सोच रहे होंगे कि इस वेबसाइट को बनाने का मेरा उद्देश्य क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि इस वेबसाइट पर बहुत ही गुणवत्तापूर्ण सामग्री आपको उपलब्ध होगी, जैसे कि मेरा यूट्यूब चैनल पर आपको मिलती है। मेरे सारे नोट्स वहां पर आपको अवेलेबल रहेंगे और समय समय पर मैं उसे अपडेट करता रहूंगा। मतलब जो भी मुझे अच्छी सामग्री मिलती है, कोई अच्छा कंटेंट मिलता है या कोई अच्छी जानकारी मिलती है किसी पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में, तो वहां पर मैं आपको अपडेट कर दूंगा। एक फायदा तो यह हो गया कि वहां पर कंटेंट्स आपको अपडेटेड मिलेंगे। दूसरा, आप किसी भी प्रकार की परीक्षा में शामिल होने जा रहे हैं तो वहां पर तुरंत आप मेरी वेबसाइट पर जाकर किसी भी कंटेंट को आप रिफर कर सकते हैं। आपको पता है कि मैं बहुत सारी किताबों को रिफर करता हूँ। आठ दस किताबों को पढ़ने के बाद, उस पर प्रॉपर रिसर्च करने के बाद ही मैं वीडियो लेक्चर लेकर आता हूँ और नोट्स बनाता हूँ। इसलिए मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत ज़्यादा लेक्चर्स आपको उपलब्ध नहीं होते हैं। तो मुझे आशा ही नहीं, विश्वास है कि आप भी मुझे वहां पर फॉलो करेंगे इस लेक्चर को देखने के बाद। तो ये मेरी वेबसाइट है हिंदी शिखर, और W W W dot Hindi Shikhar dot com आप लिखेंगे तो आप डायरेक्ट वहीं पर पहुंच जाएंगे वेब ब्राउजर में, और नीचे मैंने इसका लिंक भी दे दिया है। तो चलिए आज का लेक्चर हम शुरू करते हैं। मेरे लेक्चर भले ही थोड़े लंबे हो जाते हैं, लेकिन मैं उसमें पूरी बातें आपको समझाता हूँ। और जो कि भारतीय काव्यशास्त्र का यह जो रस सिद्धांत है, यह सबसे प्राचीन सिद्धांत है। इसमें बहुत से बहुत सारे पारिभाषिक शब्द भी आएंगे जिनकी व्याख्या अपेक्षित होती है। तो उन सभी शब्दों की व्याख्या मैं इस एपिसोड में करूंगा, तो इसको अंत तक जरूर देखें ताकि आप परीक्षा में बहुत अच्छे अंक लेकर उत्तीर्ण हो सकें। और जितनी भी प्रतियोगी परीक्षाएं होती है इसी के बीच से उसमें क्वेश्चंस आ जाएंगे। <clears throat> आचार्य भरत मुनि के रस सिद्धांत के ऊपर जितने भी प्रश्न बनते होंगे किसी भी प्रतियोगी परीक्षाओं में ऑब्जेक्टिव के रूप में, तो इसके अंदर से आपको वहां पर मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
आचार्य भरत मुनि का रस सिद्धांत, इसे यह आता है भारतीय काव्य शास्त्र के अंतर्गत। आपके मन में एक जिज्ञासा रहती है कि शास्त्र और सिद्धांत क्या है। शास्त्र मतलब होता है बहुत सारे सिद्धांतों का संकलन। तो भारतीय काव्य शास्त्र के अंतर्गत बहुत सारे जो विद्वान आचार्य हुए हैं उनके सिद्धांतों को हम शामिल करके बनाते हैं भारतीय काव्य शास्त्र। तो आचार्य भरत मुनि का रस सिद्धांत सर्वाधिक प्राचीन सिद्धांत माना जाता है। चलिए इसके विषय में हम पढ़ते हैं। रस सिद्धांत यद्यपि भारतीय काव्य शास्त्र में प्राचीनतम सिद्धांत है, तथापि इसे व्यापक प्रतिष्ठा बाद में प्राप्त हुई। यही कारण है कि अलंकार सिद्धांत को रस सिद्धांत से प्राचीन माना जाने लगा। मतलब जो रस सिद्धांत पहले से चला आ रहा था यह सिद्धांत, लेकिन इसके बारे में जानकारी बाद में हुई लोगों को, बाद में यह प्रसिद्ध हुआ यह सिद्धांत। इसीलिए लोग यह समझते थे पहले कि अलंकार सिद्धांत ज्यादा प्राचीन है, लेकिन वास्तव में रस सिद्धांत भारत का प्राचीनतम सिद्धांत है काव्य शास्त्र के अंतर्गत। रस सिद्धांत के मूल प्रवर्तक कौन है? आचार्य भरत मुनि। तो इनका कोई निश्चित समय पता नहीं है। यह माना जाता है कि इनका समय है दूसरी शती ईसा पूर्व से दूसरी सदी ईस्वी तक। तो दूसरी सदी ईसा पूर्व बिफोर क्राइस्ट बी सी से दूसरी सदी ईस्वी मतलब ए डी। तो इनके बीच का समय माना जाता है लगभग चार सौ साल का समय है। इसके बीच में कभी ये पैदा हुए थे, उत्पन्न हुए थे। उन्होंने अपने ग्रंथ नाट्य शास्त्र में रस के विभिन्न अवयवों का विवेचन किया तथा रस सूत्र दिया कि रस के कौन कौन से अवयव होंगे, किन अवयवों से किन चीजों से मिलकर रस की निष्पत्ति होती है, रस उत्पन्न होता है, उसका इन्होंने विचार विमर्श किया, विवेचन किया, व्याख्या की और इन्होंने एक रस सूत्र दिया, एक फार्मूला दिया रस का कि रस कैसे उत्पन्न होता है। आचार्य भरत मुनि ने नाट्य शास्त्र को स्वयं पंचम वेद कहा है। चार वेद हमको पता है और इन्होंने इसको पंचम वेद कहा है। इसमें कुल छत्तीस अध्याय हैं, यह ध्यान में रखें, परीक्षा में पूछा जा सकता है। इसमें कुल छत्तीस अध्याय हैं तथा लगभग पांच हजार छह सौ श्लोक है। अब आचार्य भरत मुनि का रस सूत्र इस प्रकार है। क्या है? विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगाद्रस निष्पत्ति। तो इसको आपको याद कर लेना है, एक दो बार पढ़ेंगे आपको याद हो जाएगा। अर्थात इसका अर्थ क्या हुआ? विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव। व्यभिचारी भाव को हम संचारी भाव भी कहते हैं। इनके संयोग से रस की निष्पत्ति होती है, मतलब रस उत्पन्न होता है, रस उत्पन्न होता है ना, रस की निष्पत्ति हो जाती है। तो कहने का तात्पर्य है कि हमारे मन में, इसको मैं सरल भाषा में समझा देता हूं, हमारे मन में कुछ भाव स्थायी रूप से विद्यमान होते हैं, है ना, जैसे रति इत्यादि स्थायी भाव है, निर्वेद है, शोक है, हमारे मन में स्थायी भाव से ये विद्यमान होते हैं। लेकिन जब ये जब विभाव, अनुभाव और संचारी भाव इन तीनों का संयोग होता है तो जो हमारे मन में जो स्थायी भाव है वह रस रूप में परिणत हो जाता है, उसमें बदल जाता है। आगे मैं इन सब चीजों की चिंता आगे मैं इन सब चीजों की व्याख्या करूंगा। इन सब सभी जितने भी शब्द यहाँ पर आए हैं, विभाव, अनुभाव, व्यभिचारी भाव, इन सब की मैं आगे व्याख्या करूंगा कि संचारी भाव क्या होता है। तो जैसे आप सरल भाषा में और सरल कर, जैसे आप टमाटर की चटनी बनाते हैं, तो टमाटर आपका हो गया स्थायी भाव, और उसमें स्वाद तो पहले से है, लेकिन इसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट आप मिला रहे हैं, अदरक मिला रहे हैं, मिर्च मिर्च उसमें डाल रहे हैं, धनिया पत्ती डाल रहे हैं, ऐसे बहुत सारी चीजों को मिलाकर आपने क्या बना लिया, चटनी बना लिया। तब वह रस रूप में परिणित हो गया, उसका स्वाद आने लगा टमाटर का। तो इस टाइप का है। तो रस निष्पत्ति से क्या तात्पर्य होता है? काव्य आस्वाद की प्रक्रिया, मतलब काव्य की जो खूबसूरती है, जो सुंदरता है, जो आनंद है, उसको महसूस करना, इसको बोलते हैं रस की निष्पत्ति। काव्य को पढ़ने में जो आनंद महसूस होता है, जो फीलिंग डेवलप होती है आपके अंदर में। तो काव्य आस्वाद का प्रश्न मतलब काव्य के रसास्वादन का प्रश्न, काव्य से आनंद उठाने का जो प्रश्न है, उस रचना में कवि द्वारा रस के सृजन तथा पाठक द्वारा उस रस को ग्रहण किए जाने की प्रक्रिया से संबंधित है। तो रस निष्पत्ति या रस उत्पन्न होने से क्या क्या तात्पर्य है? मतलब किसी कवि ने कविता को लिखने समय उसमें क्या स्वाद डाला है, क्या रस डाला है, तो डालने की प्रक्रिया किस प्रकार उसने रस का सृजन किया है, और वो जो रस उसको डाला है वह पाठक तक भली भांति पहुंच गया है कि नहीं, और पाठक ने उस रस को ग्रहण कर लिया है कि नहीं, इसे बोलते हैं रस निष्पत्ति। किसी कविता को पढ़ते हुए जो आनंद आता है आपको, तो कवि उसमें कुछ वैसा कुछ लिखा रहेगा तभी तो आपको आनंद आएगा। यदि कवि ने ऐसा कुछ नहीं लिखा है तो थोड़ी पाठक को आनंद आएगा। बस यही बात है, इसको बोलते हैं रस निष्पत्ति। इस सूत्र के आधार पर ही परवर्ती आचार्यों ने रस के स्वरूप पर तथा रस निष्पत्ति पर पर्याप्त विचार किया और इससे रस सिद्धांत का विकास हुआ। तो रस सिद्धांत की व्याख्या करने वाले बहुत सारे तीन चार विद्वान हुए हैं, उसको हम आगे देखेंगे। तो इन्होंने भरत मुनि ने जो रस सूत्र दिया है इसकी व्याख्या चार विद्वानों ने की है और इसके माध्यम से हम कहते हैं कि रस सिद्धांत का विकास हुआ है। अब ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है जो प्राय परीक्षाओं में पूछा जाता है कि भरत मुनि ने कितने रसों को मान्यता दी थी। तो आचार्य भरत मुनि ने केवल आठ रसों को मान्यता दी थी, किंतु प्रमुख चार को ही माना था। आठ रसों की इन्होंने मान्यता तो दी थी, लेकिन इन्होंने बोले, इनका कहना है कि चार प्रमुख रस होते हैं। कौन कौन से हैं? श्रृंगार, रौद्र, वीर और बीभत्स, ये चार प्रमुख रस होते हैं भरत मुनि के हिसाब से। इसके बाद क्या होता है? श्रृंगार से हास्य रस की उत्पत्ति होती है, रौद्र से करुण रस की उत्पत्ति होती है, वीर से अद्भुत रस की उत्पत्ति होती है और बीभत्स से भयानक रस की उत्पत्ति होती है। मतलब प्रमुख रस चार है और ये फिर चार रसों को जन्म देते हैं। ये प्रश्न परीक्षाओं में आने वाला प्रश्न है, मैं प्रायः बताता हूँ। ऑब्जेक्टिव परीक्षा जो होती है, वस्तुनिष्ठ परीक्षा, चाहे असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए हो, चाहे नेट यूजीसी जो भी परीक्षा होती होगी, उसमें इन चीजों को आप ये परीक्षाओं में प्रायः पूछा जाता है कि भरत मुनि ने अपने नाट्य शास्त्र में भावों की संख्या कुल कितनी संख्या मानी है, कुल कितने भाव होते हैं? उनचास भाव होते हैं भरत मुनि के अनुसार, जिसमें आठ स्थायी भाव होते हैं और प्रत्येक स्थायी भाव का संबंध किससे होता है? रस से होता है। इसलिए उन्होंने आठ रसों को मान्यता दी है। आठ सात्विक भाव होते हैं और तैंतीस संचारी भाव होते हैं। संचारी भाव को व्यभिचारी भाव भी कहते हैं, क्योंकि ये भाव विभिन्न स्थायी भावों में घूमते रहते हैं, भ्रमण करते रहते हैं। ये भी प्रश्न प्राय परीक्षाओं में आता है ugcnetjrf में कि भरत मुनि ने केवल चार अलंकारों क्रमशः उपमा, रूपक, दीपक और यमक को स्वीकार किया है। तो इसमें से कोई तीन आपको दे दिया जाएगा, चार पांच दे दिया जाएगा और पूछा जाता है कि भाई किसको भरत मुनि ने मान्यता दी है, किसको नहीं दी है। तो आचार्य भरत मुनि ने केवल चार अलंकारों को मान्यता दी है, उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, दीपक अलंकार और यमक अलंकार। तो ये महत्वपूर्ण, सारे इसमें महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो परीक्षाओं में आते हैं, सभी को शामिल है इसमें। ये नोट्स अपने आप में पूरी तरह से कंप्लीट है, इसे अंत तक जरूर देखें, बाकी आप व्याख्या बहुत ही जरूरी है इसमें। रस के अवयव, अब रस किन चीजों से मिलकर बनता है? जैसे मैंने टमाटर की चटनी का एग्जांपल दिया कि टमाटर की चटनी कैसे बनाते हैं हम, उसके लिए टमाटर जरूरी है, फिर अदरक, धनिया, मिर्च और जो भी लहसुन, जो भी इंग्रेडिएंट डालते हैं उनको मिलाकर हम टमाटर की चटनी बनाते हैं। वैसे रस कैसे उत्पन्न होता है? तो रस के चार अवयव हैं, चार चार इंग्रेडिएंट हैं रस के, चार फैक्टर हैं। पहला है स्थायी भाव। स्थायी भाव ही बाद में रस के रूप में परिणत होता है। हमारे मन में जो स्थायी भाव होते हैं वे विभाव, अनुभाव और संचारी भाव से मिलकर रस के रूप में परिणत हो जाते हैं, रस के रूप में बदल जाते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट क्या हो गया? स्थायी भाव हो गया। तो रस के चार अवयव हैं, स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव। संचारी भाव को हम व्यभिचारी भाव भी कहते हैं। अब स्थायी भाव क्या होते हैं? भरत मुनि ने केवल आठ स्थायी भावों को मान्यता दी है, है ना। तो जो भाव हृदय में सदैव स्थायी रूप से विद्यमान रहते हैं और अनुकूल परिस्थिति में रस रूप में परिणत हो जाते हैं, उन्हें स्थायी भाव कहा जाता है। भरत स्थायी भावों की संख्या आठ मानते हैं। जैसे शोक है, हमारे मन में शोक नाम का स्थायी भाव है। जैसे रति नाम का स्थायी भाव है, प्रेम भाव है हमारे मन में। जैसे हम कोई फिल्म देख रहे हैं, वहां पर हीरो और हीरोइन एक दूसरे को देखकर इमोशनल हो जा रहे हैं, सेंटी हो जा रहे हैं, तो हमारे मन में उस टाइप के फीलिंग्स डेवलप हो जाते हैं। तो ये क्या हो गया, हमारे मन में वो भावना पहले से विद्यमान है, लेकिन अनुकूल परिस्थितियां पाकर वह जागृत हो जाता है, रस में परिणत हो जाता है। तो इन्हें कहा जाता है स्थायी भाव, जो हमारे मन में परमानेंट रूप से विद्यमान रहते हैं, लेकिन अनुकूल अवसर पाकर जागृत हो जाते हैं और प्रबल हो जाते हैं। तो वास्तव में इनकी संख्या नौ मानी गई है, लेकिन आधुनिक काल में विद्वानों ने इनकी संख्या नौ मानी है, भरत मुनि ने आठ मानी है। तो नौ कौन कौन से होते हैं? रति, उत्साह, क्रोध, जुगुप्सा, विस्मय, निर्वेद, हास, भय, शोक। ये सारे स्थायी भाव हैं जो हमारे मन में स्थायी भाव स्थायी रूप से विद्यमान होते हैं। और प्रत्येक स्थायी भाव से संबंधित एक रस होता है जिसका विवरण इस प्रकार है। प्रत्येक स्थायी भाव एक रस से जुड़ा होता है। तो यहाँ पर हम लिस्ट में देख सकते हैं, जैसे रति नाम का जो स्थायी भाव है वह किससे जुड़ा हुआ है? श्रृंगार रस से जुड़ा हुआ है। उत्साह नाम का स्थायी भाव है किससे जुड़ा हुआ है? वीर रस से जुड़ा हुआ है। क्रोध रौद्र रस से, जुगुप्सा विभत्स रस से, विस्मय अद्भुत रस से, निर्वेद शांत रस से, हास हास्य रस से, भय भयानक रस से और शोक करुण रस से। तो वर्तमान समय में विद्वान लोग नौ रसों को मान्यता दिए गए। नौ रस आप प्रायः पढ़ते होंगे। इसके अतिरिक्त दो रसों की चर्चा और होती है, इनके बारे में भी चर्चा करते हैं विद्वान लोग। दसवां है वात्सल्य रस, संतान विषयक रति, संतान के विषय में प्रेम, और भक्ति, भगवत विषयक रति, मतलब भगवान से प्रेम करना। तो इस प्रकार वर्तमान में स्थायी भावों की संख्या नौ ही मानी गई है, अतः नौ राशि माने गए। रति के अति, रति नाम का जो हमारा क्या है, स्थायी भाव है। तो रति के तीन भेद और माने जा सकते हैं। दाम्पत्य रति मतलब पति पत्नी का जो प्यार होता है, वात्सल्य रति मतलब जिसके प्रति हमारे मन में वात्सल्य होता है, चाहे अपना बच्चा है, चाहे भतीजा भतीजी है, चाहे छोटे बच्चे हैं। वात्सल्य मतलब हमारे मन में जिसके प्रति स्नेह होता है, जो हमारे से बहुत छोटे हैं, छोटे भाई बहन हैं या फिर छोटे बच्चे हैं, या फिर हमारे खुद के बच्चे हैं, या फिर हमारे भतीजा भतीजी भांजा भांजी जो भी हैं, तो इसको बोला जाता है वात्सल्य रति। और भक्ति संबंधी रति मतलब भगवान से प्रेम करना, ईश्वर से प्रेम करना, इसे बोलते हैं भक्ति संबंधी रति। और इन तीनों से क्रमशः तीन रस और उत्पन्न हो जाते हैं। दाम्पत्य रति से बन जाता है श्रृंगार, और वात्सल्य रति से बन जाता है वात्सल्य रस, और भक्ति संबंधी रति से क्या बन जाता है, भक्ति रस। लेकिन इन सब के बीच भी जो श्रृंगार रस है इसको रसराज माना जाता है, रसों का राजा माना जाता है। अब हमने देखा कि अनुभाव, विभाव, व्यभिचारी भाव के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है। तो विभाव क्या होता है? विभाव का अर्थ है कारण। रस के कारण का विभाव कहते हैं, मतलब वो कौन से कारण थे जिसके कारण रस का जन्म हुआ, रस की निष्पत्ति हुई। तो विभाव को भी दो भागों में बांटा जा सकता है, आलंबन विभाव और उद्दीपन विभाव। तो आलंबन भी विभाव भी दो प्रकार के होते हैं, आलंबन विभाव और उद्दीपन विभाव। आलंबन विभाव किसको बोलते हैं? आलंबन विभाव के दो पक्ष होते हैं, आश्रय और आलंबन। मतलब आलंबन विभाव दो चीजों से मिलकर बनता है, आश्रय आलंबन, आश्रय और आलंबन। आश्रय किसको बोलते हैं? जिसके हृदय में भाव जागृत होता है, यानी जिसे रसानुभूति है उसे आश्रय कहते हैं। जैसे भगवान राम पुष्प वाटिका में सीता मैया को देखते हैं तो उनके मन में जो भाव जागृत होता है तो भगवान राम यहाँ पर आश्रय है। या फिर अभिज्ञान शाकुंतलम में क्या होता है, जो कालिदास का नाटक है, शकुंतला को देखकर दुष्यंत के मन में प्रेम भावना जागृत होता है। किसके मन में प्रेम भाव जागृत हो रहा है? दुष्यंत। तो वह आश्रय हो गया, जैसे वहां भगवान राम आश्रय थे। तो जिसके हृदय में भाव जागृत होता है, यानी जिसे रसानुभूति होती है, जिसे रस की अनुभूति होती है, जिसे आनंद की अनुभूति होती है, वह होता है आश्रय।
आलंबन क्या होता है? वह पात्र या स्थिति जिसे देखकर आश्रय के मन में भाव जागृत होता है उसे आलंबन कहते हैं। तो जिस पात्र को देखकर प्रेम भाव उत्पन्न होता है या कोई भी फीलिंग्स डेवलप होते हैं वह होता है आलंबन। मतलब जिसको देखकर आश्रय के मन में कोई भावना उत्पन्न होता है, जिस पात्र को देखकर, जिस परिस्थिति को देखकर आश्रय के मन में कोई भावना उत्पन्न होती है उसे हम कहते हैं आलंबन। तो वह पात्र या स्थिति जिसे देखकर आश्रय के मन में भाव जागृत होता है उसे हम आलंबन कहते हैं। यहाँ उदाहरण है शकुंतला को देखकर, अभिज्ञान शाकुंतलम कालिदास का जो नाटक है बहुत प्रसिद्ध, शकुंतला को देखकर दुष्यंत के हृदय में रति नामक स्थायी भाव जागृत हुआ। तो यहाँ दुष्यंत आश्रय है और शकुंतला आलंबन है। यहाँ पर हीरो कौन है? दुष्यंत है, और हीरोइन कौन है? शकुंतला है। हीरोइन को देखकर हीरो के मन में क्या डेवलप हो रहा है? फीलिंग्स डेवलप हो रहा है। तो हीरो यहाँ पर क्या है? आश्रय है, और हीरोइन क्या है? आलंबन है। तो दुष्यंत यहाँ पर आश्रय है जो कि हीरो है, और शकुंतला जो कि हीरोइन है यहाँ पर आलंबन आलंबन है। तो आप समझ गए होंगे, बहुत ही सरल भाषा में समझा दिया मैं। लेकिन ये सब चीजों को आपको परीक्षा में नहीं लिखना है, जो आपको यहाँ पर जो मैं कंटेंट दे रहा हूँ उसी को लिखना है, ज्यादा मैं सिर्फ ये समझाने के लिए आपको बताता हूँ। अब आलंबन विभाव हमने देखा, उद्दीपन विभाव क्या होता है? विभाव भी दो प्रकार के होते हैं, आलंबन विभाव, उद्दीपन विभाव। उद्दीपन विभाव मतलब समझ गए, रस किन कारणों से उत्पन्न होता है उसे हम कहते हैं विभाव। रस के कारण को विभाव कहते हैं। विभाव दो प्रकार के होते हैं, आलंबन विभाव, उद्दीपन विभाव। आलंबन विभाव के दो भाग हमने देखा, आश्रय और आलंबन। और उद्दीपन विभाव के भी दो भाग होते हैं, दो पक्ष होते हैं। उद्दीपन विभाव के दो पक्ष कौन से होते हैं? बाह्य वातावरण और आलंबन की चेष्टाएं। यह स्थायी भाव को और अधिक उद्दीप्त, प्रबुद्ध एवं उत्तेजित कर देते हैं। यह स्थायी भाव को और ज्यादा बढ़ा देते हैं, जो बाहरी वातावरण होता है, जो रोमांटिक माहौल होता है जो वहां पर, और आलंबन की चेष्टाएं। तो यहाँ पर देखिए, शकुंतला मतलब आलंबन की चेष्टाएं, दुष्यंत मतलब आश्रय के रति भाव को उद्दीप्त करेंगे। अब शकुंतला क्या है? ये शकुंतला यहाँ पर आलंबन है, हीरोइन यहाँ पर आलंबन है। अब वह क्या है? मुस्कुरा रही है, तिरछी निगाहों से देख रही है, शर्मा रही है, शर्मा से लाल हो जा रही है। तो ये सभी उसकी चेष्टाएं हैं। क्या क्या चेंजेस हो रहे हैं उसके चेहरे में, उसके मुखमंडल में, उसके बॉडी में जो चेंजेस आ रहे हैं वो उसकी चेष्टाएं होंगी। तो दुष्यंत के मन में जो प्रेम भावना उत्पन्न हुआ है उसको ये और बढ़ा दे रहे हैं। तो ये हो गया आलंबन की चेष्टाएं हो गई। और इसके बाद जो बाहरी वातावरण है, जैसे उपवन है, अब बगीचे में जैसे भगवान राम उनको देख रहे हैं, सीता जी को देख रहे हैं, है ना, सीता जी को देख रहे हैं, तो वहां पर जो वातावरण है बहुत रोमांटिक टाइप का है, बहुत सुंदर सुंदर फूल खिले हुए हैं, पक्षी कलरव कर रहे हैं, मोर रहा है, नाच रहे हैं आसपास में, या पास में नदी बह रही है। तो ये जो माहौल है ये क्या है? बाहरी वातावरण है, यह भी उद्दीपन के अंतर्गत आता है। तो ये सारी चीजें मिलकर मतलब आलंबन के जो क्रियाकलाप है, जो चेष्टाएं हैं कि वो मुस्कुरा रही है, तिरछी निगाहों से देख रही है, शर्मा रही है, और वैसे ही रोमांटिक वातावरण है। एक बेहतरीन फूल खिले हुए हैं, एक से एक बढ़कर खूबसूरत मोर नाच रहे हैं, पक्षी कलरव कर रहे हैं, नदी बह रही है, है ना, नीला आसमान ऊपर साफ सुथरा दिख रहा है। हाँ, तो इस टाइप का वातावरण बहुत ही रोमांटिक वातावरण हो गया। अब आप समझ गए होंगे, मुझे ज्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। इसके बाद अनुभाव, क्योंकि देखिए हम लोग आचार्य भरत मुनि का रस सिद्धांत पढ़ रहे हैं तो यहाँ रोमांटिक होना भी थोड़ा जरूरी है। चलिए आगे अनुभाव देखते हैं। अनुभाव किसको बोलते हैं? आश्रय की चेष्टाएं अनुभाव के अंतर्गत आती हैं, जबकि आलंबन की चेष्टाएं उद्दीपन के अंतर्गत मानी जाती हैं। आश्रय की चेष्टाएं मतलब वो आश्रय जो है, जो दुष्यंत है वो एकटक उनको देखे जा रहे हैं, एकदम मतलब बहुत ज्यादा रोमांटिक हो रहे हैं, रोमांस उनके मन में उत्पन्न हो रहा है, उनके हाव भाव बदल गए हैं, बिल्कुल किसी चीज पर ध्यान नहीं है। तो उनके जो क्रियाकलाप है, या फिर गुस्से में किसी का आंख लाल हो जा रहा है क्रोध में, तो मतलब जो जो फिजिकल या फिर जो चेंजेस आ रहे हैं बॉडी इमोशनली एंड फिजिकली, तो इसको बोलते हैं आश्रय की चेष्टाएं। या फिर ऐसे बहुत सारे पेड़ हैं, झुरमुट को हटाते हुए आगे बढ़ रहे हैं देखने के लिए, तो ये सारी चीजें जो है। तो जबकि आलंबन की चेष्टाएं उद्दीपन के अंतर्गत आती है। तो आलंबन के जो हाव भाव है, जो हीरोइन के हाव भाव है यहाँ पर कह सकते हैं, वो उद्दीपन के अंतर्गत आते हैं, और जो हीरो के जो हाव भाव है वह अनुभाव के अंतर्गत आते हैं। अनुभाव की परिभाषा देते हुए कहा गया है, अनुभाव भाव बोधक, अनुभाव से भाव का बोध होता है, अर्थात भाव का बोध कराने वाले कारण अनुभाव कहलाते हैं। आगे और सरल भाषा में समझ जाते हैं। आश्रय की वे बाह्य चेष्टाएं जिनसे पता चलता है कि उसके हृदय में कौन सा भाव जागृत हुआ है, अनुभाव कहलाते हैं। मतलब जो हीरो है यहाँ पर दुष्यंत है, उसी का उदाहरण देकर आपको बताता हूँ कि उसमें क्या क्या चेंजेस आ रहे हैं, कि बहुत ही बेचैन हो जा रहे हैं वो शकुंतला को देखने के लिए, कैसे भी जाके मैं उसको देख लूं, उसके पास चला जाऊं, अरे एकदम रोमांटिक हो रहे हैं, हाव भाव बदल गए हैं उनके। तो उनके इससे पता चलता है कि उनके हृदय में क्या भाव पैदा हुआ है, रति का भाव जागृत हुआ है, प्रेम का भाव जागृत हुआ है। तो ये सारी बातें क्या कहलाती है, अनुभाव कहलाती है। मतलब जो उसके क्रियाकलाप हैं, जो गतिविधियां हैं। अब अनुभाव भी चार प्रकार के होते हैं। अनुभाव चार प्रकार से प्रकट होते हैं। एक तो कायिक या आंगिक, शरीर की चेष्टाओं से प्रकट होते हैं, जैसे मुस्कुरा कर देख रहे हैं, एकटक देख रहे हैं। इसके बाद वाणी से प्रकट होते हैं, बहुत प्रेम से मधुर वाणी से बात कर रहे हैं हीरोइन से, नायिका से। इसके बाद आहार्य, वेशभूषा या अलंकरण से प्रकट होते हैं। आपने देखा होगा कोई जब किसी को पसंद करता है और उससे मिलने जाता है या उससे मिलने की संभावना होती है तो फिर क्या करते हैं लोग, सज धज के जाते हैं। प्राय शादी में आपने देखा होगा, शादी में प्राय सजने धजने का बाकी जो दूल्हा दुल्हन को छोड़कर बाकी लोगों को जो होता है उद्देश्य वो यह भी होता है अपने आप को प्रेजेंटेबल बनाना। खासकर यदि अनमैरिड लड़के लड़कियां हैं, उनको मालूम है कि उनके जिसको पसंद करते हैं यदि वह आने वाला है या फिर वो आने वाली है, तो फिर अपने आप को एकदम सज धज के प्रस्तुत करते हैं वहां पर। तो ये आहार ये हो गया। इसके बाद सात्विक क्या हो गया, वे चेष्टाएं जिन पर हमारा वश नहीं होता, सात्विक अनुभाव कहलाती है। जैसे किसी को देखकर आप बिल्कुल कोई लड़की सर में से लाल हो जा रही है जिस पर उसका नियंत्रण नहीं है, या फिर कांप रहे कांपने लग रही है, मतलब बहुत सारी बातें होती है। जैसे कि स्वेद है, पसीना निकलना, कांपना, रोमांच की अनुभूति होना, स्तंभित हो जाना, स्वर भंग हो जाना, अश्रु वैवर्ण प्रलय, मतलब कोई किसी से मिलता है तो बिल्कुल बात नहीं कर पाता, जो भी वजह हो। तो यह सारी चेष्टाएं, सारी बातें क्या कहलाती है? सात्विक। इन पर हमारा कोई नियंत्रण नहीं होता, यह सब ऑटोमेटिकली होता है। जैसे हम अचानक सांप देखे और डर गए, तो यह स्वाभाविक सात्विक चेष्टा है। सात्विक यहाँ पर पॉजिटिव के लिए है, तो ये सब है यहाँ पर। इसके बाद संचारी भाव किसे बोलते हैं? संचारी भाव या व्यभिचारी भाव भी उसका अनिवार्य तत्व है रस का। स्थायी भाव को पुष्ट करने वाले भाव संचारी भाव कहलाते हैं। ये सभी रसों में संचरण करते हैं, इन्हें व्यभिचारी भाव भी कहा जाता है। इनकी संख्या तैंतीस मानी गई है। तो परीक्षा में प्राय पूछा जाता है कि तैंतीस कितने कितने हैं, मतलब संचारी भाव और व्यभिचारी भाव एक ही चीज है। व्यभिचारी भाव वे भाव होते हैं जो सभी स्थायी भावों में संचरण करते रहते हैं, इन्हें व्यभिचारी भाव इसीलिए कहा जाता है, एक के ऊपर टिक कर नहीं रहते। तो इनकी संख्या क्या है? तैंतीस है। और इनका मुख्य काम क्या रहता है? जो स्थायी भाव हमारे मन में विद्यमान है उसको और ज्यादा मजबूती देना है ना, उसको पुष्ट करना। संचारी भाव तैंतीस होते हैं, इनका नाम बता देता हूं मैं। निर्वेद, ग्लानि, शंका, असूया, मद, श्रम, आलस्य, दैन्य, चिंता, मोह, स्मृति, धृति, हृदय, लज्जा, चपलता, हर्ष, आवेग, जड़ता, गर्व, विषाद, औत्सुक्य, निद्रा, अपस्मार, स्वप्न, विबोध, अवमर्श, अवहिता, उग्रता, मति, व्याधि, उन्माद, मरण, त्रास, वितर्क। आगे बढ़ता हूं मैं। इस प्रकार आचार्य भरत मुनि ने रस विवेचन के संबंध में जिस श्लोक को प्रस्तुत किया है उसका क्या अर्थ है? जिस प्रकार अनेक व्यंजनों और औषधियों के संयोग से रस की उत्पत्ति होती है, उसी प्रकार अनेक भावों के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है। तो जैसे मैं टमाटर की चटनी का एग्जाम्पल दिया था, वैसे ही बहुत सारी चीजों को मिलाकर हम क्या रस बनाते हैं, औषधि भी बनाते हैं, दवाई भी बनाते हैं। अदरक को डाल दिए, कुछ और नींबू का रस डाल दिया और विभिन्न प्रकार की वो चीजों को हमने डालकर रस बना लिया, उससे एक दवाई बन गई, गुड़ भी डाल दिया। इन सभी को मिलाकर जैसे रस की निष्पत्ति होती है वैसे ही रस बनता है। रस भी विभिन्न अवयवों से मिलकर बनता है। जैसे गुड़ आदि द्रव्यों तथा औषधियों आदि से षाडवादी रस उत्पन्न होते हैं, वैसे ही अनेक भावों से उपगत होने से स्थायी भाव रस को प्राप्त होता है। जैसे बहुत सारी चीजों को मिलाकर हम दवाई बना लेते हैं, रस बना लेते हैं, जिससे हम मरीज का इलाज करते हैं, वैसे ही जो रस है बहुत सारे भाव जब मिल जाते हैं, अनुभाव, विभाव, संचारी भाव जब स्थायी भाव के साथ मिल जाते हैं तो हमारा स्थायी भाव रस में परिणत हो जाता है, रस में बदल जाता है। आचार्य भरत मुनि के अनुसार रस आस्वाद न होकर आस्वाद्य है, अर्थात जिसका रस लिया जा सकता है। वह एक ऐसा तत्व है जिसका स्वाद लिया जा सकता है। रस के विविध अवयव समन्वित होकर ही रस का सृजन करते हैं। तो रस का क्या स्वाद है कोई बता नहीं सकता है। जैसे आम, कोई आम खा रहा है, बोले कि आम मीठा लग रहा है, लेकिन जब तक आप उसको खाएंगे नहीं आप महसूस नहीं कर सकते। तो रस क्या है? आस्वाद्य है। आस्वाद्य मतलब जिसका रस लिया जा सकता है, मतलब उसका रस तो लिया जा सकता है लेकिन बताया नहीं जा सकता, आप महसूस कर सकते हैं। तो ये आस्वाद नहीं है, मतलब कोई बता नहीं सकता कि इस कविता को पढ़ने से आपको कैसा लगा। वो बोलेंगे बस अच्छा लगा, लेकिन आप समझ नहीं पाएंगे कैसे अच्छा लगा। मतलब ऐसी चीज है रस कि उसको आस्वाद्य है, उसका स्वाद लिया जा सकता है, उसको महसूस किया जा सकता है, लेकिन बताया नहीं जा सकता कैसा लगा। परमानंद है, ब्रह्मानंद सा होता है। तो रस के जो विविध अवयव हैं, विभाव, अनुभाव, संचारी भाव, यह सब मिलकर रस की निष्पत्ति करते हैं, रस का सृजन करते हैं। स्पष्ट है कि वे अवयव रस नहीं है, अपितु संयुक्त अवस्था में वे रस का सृजन करते हैं। तो जो अनुभाव, विभाव, संचारी भाव अपने आप में रस नहीं है, लेकिन जब ये सब मिल जाते हैं तब सब मिल करके रस का सृजन करते हैं। जैसे मैं टमाटर की चटनी का बार बार एग्जाम्पल दे रहा हूं, टमाटर अपने आप में कोई चटनी नहीं है, लेकिन जब टमाटर में हम बहुत सारे इंग्रेडिएंट बना देते हैं तब हमको एक चटनी मिल जाती है, तब हम उसका आनंद उठा पाते हैं। यही बात है। तो आचार्य भरत मुनि यह भी कहते हैं कि जिस प्रकार स्वस्थ चित्त वाला व्यक्ति ही भोज्य भोज्य पदार्थों का आस्वाद ले सकता है, उसी प्रकार सहृदय या रसिक ही रस का आस्वादन कर सकता है। मतलब जो व्यक्ति बहुत ही, जिसका शरीर स्वस्थ है, जो बिल्कुल हेल्दी है, अच्छा है, वही जो इसका मन अच्छा है, वही भोज्य पदार्थों का स्वाद ले सकता है। अब यदि कोई व्यक्ति बीमार है, आपको पता है कि जब कोई व्यक्ति बीमार हो जाता है तो उसका स्वाद पता नहीं चलता। जैसे अभी कोरोना का दौर आया था, तो कोरोना का सबसे पहला क्या था सिम्टम, कि हम किसी चीज को खाते थे तो उसका स्वाद ही पता नहीं चलता था। तो जिस प्रकार स्वस्थ शरीर वाला व्यक्ति भोज्य पदार्थों का स्वाद ले सकता है, उसी प्रकार सहृदय व्यक्ति भी, सहृदय मतलब जिसके अंदर में भावनाएं विद्यमान है, सारे स्थायी भाव विद्यमान है, जो पाठक है, जो श्रोता है, जो दर्शक है, जो रसिक टाइप का व्यक्ति है, वही रस का आस्वादन कर सकता है। हर व्यक्ति को रस का, हर व्यक्ति रस महसूस नहीं कर सकता, उसमें भी योग्यता होनी चाहिए। आचार्य अभिनव गुप्त का रस विवेचन, तो आचार्य अभिनव गुप्त ने इसका विवेचन किया है, इसकी व्याख्या की है, कैसे की देखते हैं। आचार्य अभिनव गुप्त का रस विवेचन सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। रस विवेचन में अलौकिकता का समावेश करने का श्रेय इन्हीं को है। इनकी सबसे महत्वपूर्ण इन्होंने क्या बात कही कि रस जो होता है, रस की अनुभूति अलौकिक होती है, इस लोक की नहीं होती, इसकी व्याख्या नहीं की जा सकती क्योंकि अलग ही दुनिया की बात है, ब्रह्मानंद सा होता है। आचार्य अभिनव गुप्त ने बताया कि रति आदि स्थायी भाव पाठकों के अंतःकरण में वासना या संस्कार रूप में सदैव विद्यमान रहते हैं, जो विभाव आदि के संयोग से व्यंजना शक्ति मतलब भाव भाव प्रकट करने की एक शब्द शक्ति के माध्यम से रस रूप में व्यक्त हो जाते हैं। मतलब आपको तीन प्रकार की शब्द शक्ति पता है, अभिधा, लक्षणा और व्यंजना। तो हमारे मन में जो अभी जो हमारे मन में जो स्थायी भाव है वो विभाव आदि के संयोग से किसमें बदल जाते हैं, रस में बदल जाते हैं। और इसमें मुख्य भूमिका किसकी रहती है, व्यंजना शब्द शक्ति की रहती है, भाव प्रकट करने की जो शक्ति है। वे रसानुभूति का आधार व्यंजना शक्ति को मानते हैं, व्यंजना शब्द शक्ति को रस की अनुभूति का आधार मानते हैं। उनकी मूल अवधारणा यह है कि काव्य हमारे भावों को उत्तेजित करने का साधन मात्र है, वह नए भावों की सृष्टि नहीं करता। तो इनका कहना यह है कि काव्य के माध्यम से हमारे मन में कोई नई भावना उत्पन्न नहीं होती, बल्कि हमारे मन में जो भावना पहले से विद्यमान है उसी को ही काव्य उत्तेजित कर देता है। जैसे दुख, करुणा, शोक इत्यादि हमारे मन में पहले से विद्यमान है, तो जब हम उस टाइप की कविता पढ़ते हैं तो वो भाव और प्रबल रूप में परिवर्तित हो जाते हैं, उत्तेजित हो जाते हैं। अब आचार्य विश्वनाथ का क्या मानना है? आचार्य विश्वनाथ ने अपने ग्रंथ साहित्य दर्पण में रस विवेचन के संबंध में परंपरागत विचारों का सरलीकरण किया है। पहले से चले हुई चली हुई जो विचारधारा थी, रस के संबंध में जो विचार विमर्श हुआ था, उसको इन्होंने सरल किया और क्या कहा, उनके अनुसार सहृदय, सहृदय या सामाजिक किसको बोलते हैं? दर्शक को बोलते हैं, प्रेक्षक को बोलते हैं, पाठक को बोलते हैं, श्रोता को बोलते हैं। तो इनके हृदय में जो रति आदि स्थायी भाव हैं वे ही विभाव आदि से संयुक्त होकर रस को प्राप्त हो जाते हैं। मतलब जो सहृदय सामाजिक है, जो दर्शक है, इसके मन में जो स्थायी भाव है वही रस रूप में परिणत हो जाते हैं। तो व्यंजना शक्ति की बात इन्होंने यहाँ पर नहीं की है। तो ये अपने मतलब जो स्थायी भाव रति आदि है विभाव आदि से विभाव से मिल जाते हैं और रस बन जाते हैं। आचार्य विश्वनाथ, इनकी भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण है कि इन्होंने रस के स्वरूप के निर्धारण में इनकी भूमिका सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। तो आचार्य विश्वनाथ ने रस के स्वरूप का निर्धारण किया है, वही आज मान्य है, तो इसको आप जरूर ध्यान से समझ लें, सुन लें। आचार्य विश्वनाथ के अनुसार भावों की परिपक्व अवस्था रस है। मतलब हमारे मन में जो स्थायी भाव विद्यमान है, जब वो पूरी तरह से परिपक्व हो जाते हैं, मैच्योर हो जाते हैं, जैसे जब आम है ना, आम पेड़ पर लटका हुआ है, पूरी तरह से जब वो पक जाता है तो टपक जाता है, वैसे ही जब स्थायी भाव बिल्कुल परिपक्व हो जाते हैं तो रस रूप में परिणत हो जाते हैं। रस को ब्रह्मानंद सहोदर कहा जा सकता है, अर्थात रस ब्रह्मानंद ईश्वरीय आनंद के सगे भाई के समान है। तो रस की जो अनुभूति होती है अलौकिक होती है, वो ब्रह्मानंद, ब्रह्मानंद मतलब परमानंद, जिसको हम शब्दों में बयान नहीं कर सकते, जिस आनंद को मतलब ईश्वर के प्रति जो हमारी प्रेम भावना है या हम जो महसूस करते हैं, जो श्रद्धा और भक्ति है, उसके प्रति हमारे मन में जो प्रेम है, जैसे हम कहीं पर भजन सुन रहे हैं तो हमारे मन में जो रस उत्पन्न हो रहा है उसको हम व्याख्या उसकी नहीं कर सकते, वैसे ही इसीलिए से रस की अनुभूति जो है ब्रह्मानंद सहोदर के समान है, परम परमानंद के समान है, ब्रह्मानंद के समान है। रस सूत्र के चार व्याख्याता आचार्य हुए हैं। आचार्य भरत मुनि के रस सूत्र में दो शब्द आए हैं महत्वपूर्ण रूप से, संयोग और निष्पत्ति। निष्पत्ति मतलब होता है उत्पत्ति या फिर उत्पन्न होना। इन शब्दों की व्याख्या जिन चार आचार्यों ने की है उन्हें रस सूत्र का व्याख्याता आचार्य कहा जाता है। इसे भी परीक्षाओं में पूछा जाता है कि इनमें से कौन आचार्य हैं जो रस सूत्र के व्याख्याता आचार्यों में शामिल नहीं है। रस सूत्र की व्याख्या करने के लिए रस में जो दो शब्द आए हैं, संयोग, विभावानुभाव व्यभिचार संयोगादृश निष्पत्ति, है ना। तो संयोगादृश निष्पत्ति जो हुआ है, तो संयोग और निष्पत्ति नाम के जो दो, दो शब्द आए हैं उनकी व्याख्या किन चार आचार्यों ने की है, उन्हें कहा जाता है आचार्य भट्ट लोल्लट, आचार्य शंकुक, आचार्य भट्टनायक, आचार्य अभिनवगुप्त। ये चारों रस सूत्र के व्याख्याता आचार्य कहे जाते हैं। इन चारों ने उस रस सूत्र की व्याख्या की है, विशेष रूप से इन दो शब्दों की।
आइए देखते हैं आचार्य भट्ट लोल्लट ने क्या किया, क्या कहा है। इनका दर्शन कराता है मीमांसा दर्शन से प्रभावित है। यह परीक्षा में प्राय आने वाला प्रश्न है। इसमें से अधिकांश प्रश्न आपको ऑब्जेक्टिव वाले परीक्षा में आपको दिखाई देंगे, जो मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें मैंने पूरा कंप्लीट किया है, इसे लेक्चर को अंत तक जरूर देखें। मेरे लेक्चर में कोई शॉर्टकट नहीं रहता है कि बहुत आधे घंटे पंद्रह मिनट में आपको समझा दूं, तो अंत तक जरूर देखें। लेकिन इसको देखने के बाद मेरा वादा है कि आपको कोई भी चीज कहीं से नहीं छूटेगी। तो आचार्य भट्ट लोल्लट किस दर्शन से प्रभावित है? मीमांसा दर्शन से प्रभावित है। भट्ट लोल्लट का मत क्या कहलाता है? उत्पत्तिवाद या आरोपवाद कहलाता है। उनके अनुसार निष्पत्ति का अर्थ है उत्पत्ति, निष्पत्ति मतलब उत्पन्न होना, और संयोग का अर्थ है उत्पाद्य उत्पादक संबंध। उत्पाद्य उत्पादक संबंध क्या होता है? जैसे जो किसान है, किसान धान का पौधा लगाता है, धान मिलता है हमको, गेहूं मिलता है, तो किसान क्या हो गया? उत्पादक हो गया, और उत्पाद्य क्या हो गया? धान हो गया, गेहूं हो गया। वैसे गम्य और गमक, गम्य मतलब क्या होता है? जो साध्य हो, मतलब जहां पहुंचा जा सके, हम जहां पहुंच सकते हैं, और गमक मतलब जाने वाला। और पोष्य और पोषक क्या होता है? पोष्य मतलब पोष्य मतलब पालने योग्य। देखो जो छोटे बच्चे हैं उनका पालन पोषण माँ बाप करते हैं, तो वो हो गया पोष्य। बच्चे को क्या हो गया? पोष्य हो गए, या फिर कोई आप कुत्ता उत्ता पाल कर रखे होंगे। और पोषक मतलब जो उसका पालन पोषण कर रहा है। तो ये खाली समझने के लिए, इसको ज्यादा हमको डेप्थ में नहीं जाना है, सिर्फ आपको याद रखना है। तो उत्पादन करने वाले को उत्पादक कहते हैं, उत्पाद्य मतलब उत्पादन योग्य, पोष्य मतलब पालने योग्य जिसका पालन किया जा सके, पोषक मतलब जो पालन होता है, पालन करने वाला होता है, गम्य मतलब जो साध्य होता है जहां पर जाया जा सके, जैसे बुद्धि गम्य जहां तक बुद्धि पहुंच सकती है, और गमक मतलब गमन करने वाला, जाने वाला। तो ये खाली मैं समझाने के लिए लिखा हूं, इतना आपको परीक्षा में लिखने की जरूरत नहीं है। अब रस की स्थिति अनुकार्य अथवा मूल पात्र में मानते हैं। अभी मैं आगे पूरा समझाऊंगा, पहले समझते रहिए ध्यान से। दर्शक अभिनेताओं पर मूल पात्रों का आरोप कर लेता है, इसीलिए इनका मत आरोपवाद कहलाता है। तो जैसे कि आपने वो देखा होगा रामायण सीरियल, रामानंद सागर जी का रामायण सीरियल है, उसमें अरुण गोविल जी ने किसकी, राम की भूमिका का निर्वहन किया था। तो यहाँ पर इनका क्या कहना क्या है, आचार्य भट्ट लोल्लट का कहना क्या है, रस कहाँ पर स्थित होता है? रस स्थित होगा वास्तविक भगवान राम में। मर्यादा पुरुषोत्तम जो भगवान राम है, जो अलौकिक है, उसमें रस की स्थिति है, रस वहां पर निहित है। लेकिन दर्शक क्या समझता है कि ये जो अरुण गोविल जी हैं वही भगवान राम है। अरुण गोविल को भगवान राम आज भी उनके अरुण अरुण गोविल जी है, दीपिका जी हैं, उनको भगवान राम और सीता के रूप में बहुत ही ज्यादा रेस्पेक्ट और सम्मान प्राप्त है भारत भारत में। तो दर्शक को यह लगता है कि यही भगवान राम है, जैसे हम भगवान राम की छवि में अरुण गोविल जी को ही देखते हैं। तो इसीलिए इनका मत क्या कहलाता है, आरोपवाद कहलाता है। अनुकार्य मतलब मूल पात्र ओरिजिनली में जो भगवान राम है मर्यादा पुरुषोत्तम, और अनुकार्य क्या हो गया, अनुकार्य से तात्पर्य उस पौराणिक या ऐतिहासिक चरित्र से है जिसका अभिनय किया जा रहा है। हाँ, और अनुकर्ता किसको बोलते हैं? अनुकर्ता बोलते हैं अभिनेता को कहते हैं। इनके अनुसार रस की वास्तविक स्थिति अनुकार्य मतलब वास्तव में जो भगवान राम है उनमें होती है। तो रस की स्थिति कहां पर होती है, रस कहां निहित है?
अनुकार्य में, मूल पात्र में। जैसे भगवान राम है वो मूल पात्र है, तो रस वहां स्थित होगा। और अनुकर्ता कौन है, उसका अनुकरण कौन कर रहे हैं, जो अभिनेता है। तो यहाँ एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं, जैसे रामायण सीरियल में मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम, जो वास्तविक भगवान राम है, जो अलौकिक है, वो अनुकार्य हैं, और अरुण गोविल जी क्या हैं, अनुकर्ता हैं। तो भट्ट लोल्लट के अनुसार रस कहाँ पर स्थित होगा, भगवान राम में स्थित होगा। यहाँ पर रस की स्थिति कहाँ पे होगी, यहाँ पर विद्यमान होगा रस। अब आगे देखते हैं, अब आचार्य शंकुक ने कैसे इसकी व्याख्या की है। आचार्य शंकुक किस दर्शन से प्रभावित है, न्याय दर्शन से प्रभावित है। यह भी परीक्षा में प्राय आता है। ये सारी चीजें पूरी इंपॉर्टेंट हैं। भरत, ये जो भरत मुनि का रस सिद्धांत से हर परीक्षा में प्रश्न मिल जाते हैं आपको चार पांच। तो आचार्य शंकुक न्याय दर्शन से प्रभावित हैं। इनका जो मत है अनुमितिवाद कहा जाता है। इन्होंने चित्र तुरंग न्याय, चित्र तुरंग न्याय के आधार पर रस निष्पत्ति की व्याख्या की है। तो रस चित्र तुरंग न्याय किसको बोलते हैं? यह दर्शन शास्त्र से आया हुआ शब्द है। यह शब्द दर्शन शास्त्र से आया हुआ है। दर्शन शास्त्र में अनुमान को क्या बोलते हैं? चित्र तुरंग न्याय कहते हैं। तो इनका जो मत है अनुमितिवाद कहा जाता है। अनुमिति का अर्थ होता है अनुमान लगाना। तो आइए देखते हैं। और चित्र तुरंग न्याय मतलब होता है अनुमान दर्शन शास्त्र में। जैसे चित्र में बने तुरंग अथवा घोड़े को देखकर हम उसे घोड़ा मान लेते हैं, उसी प्रकार दर्शक नट में राम आदि की प्रतीति कर लेता है और उसमें और फिर उसमें रत रति आदि भावों का भी अनुमान कर लेता है। इस विलक्षण अनुमान को कला प्रतीति कहा जाता है। जैसे हम चित्र में घोड़ा देखते हैं तो हम मान लेते हैं कि ये घोड़ा है। जब छोटा बच्चा पूछता है कि पापा घोड़ा कैसे होता है, तो घोड़े का चित्र दिखा देंगे तो बच्चा मान लेगा हाँ भाई यही घोड़ा है, यही हो गया, अनुमान लगा लिया। वैसे जो दर्शक होते हैं तो जो पात्र हैं, जो भगवान राम की भूमिका का निर्वहन कर रहे हैं निर्वहन कर रहे हैं <clears throat> भूमिका निभा रहे हैं, तो उसको देखकर वे समझ जाते हैं कि यही ऐसे होते होंगे भगवान राम। तो इस विलक्षण अनुमान को क्या बोला जाता है? कला प्रतीति कहा जाता है। मतलब अनुमान लगाना, कि जैसे हम अरुण गोविल जी को देखकर बोलेंगे भगवान राम ऐसे होते होंगे, इसे बोला जाता है कला प्रतीति। अब शंकुक के आधार पर, आचार्य शंकुक के आधार पर संयोग का अर्थ होता है अनुमान लगाना और निष्पत्ति का अर्थ होता है अनुमिति। इसको आपको याद कर लेना है। इनके अनुसार रस की स्थिति अनुकर्ता, अभिनेता या नट में होती है। तो यहाँ पर अरुण गोविल जी में रस स्थित होगा। अनुकर्ता मतलब जो एक्टर है, जो पात्र है, जो उसकी भूमिका का निर्वहन कर रहा है, जो एक्टर है या अनुकर्ता है या अभिनेता है, तो रस यहाँ पर स्थित होगा। तो इन्होंने दूसरा सिद्धांत दे दिया। वहां पर भगवान राम में रस की स्थिति थी, यहाँ पर वह एक्टर में आ गई, पात्र में आ गई, अनुकर्ता में आ गई। अब आचार्य भट्टनायक ये सांख्य दर्शन से प्रभावित हैं। इसको पूरा याद करना है, बार बार करने की जरूरत नहीं है आपको, इंपॉर्टेंट है ये भी।
तो आचार्य भट्टनायक का दर्शन सांख्य दर्शन कहलाता है। भट्टनायक के मत को भुक्तिवाद या भोगवाद कहा जाता है। भुक्तिवाद या भोगवाद क्यों कहा जाता है, आगे देखते हैं। रस निष्पत्ति में इनका सबसे बड़ा योगदान साधारणीकरण का सिद्धांत है। साधारणीकरण का सिद्धांत मतलब जो भावनाओं का जनरलाइजेशन, जनरल हो जाता है जो भावनाएं, जैसे माता यशोदा का जो कृष्ण के प्रति जो प्रेम है, छोटे जो बाल कृष्ण है, बालक है छोटे से, तो उनके मन में जो वात्सल्य भाव है, दर्शक जब उसको देखता है तो उसके मन में भी वात्सल्य भाव उत्पन्न होता है। या सूरदास जी की कोई कविता पढ़ते हुए हमारे मन में भगवान कृष्ण के प्रति वात्सल्य का भाव जागृत होता है, मतलब हम ही उसको लगते हैं कि हम पेरेंट्स हैं। तो इस टाइप मतलब भावनाओं का साधारणीकरण हो जाता है। इस पर मैं अलग से एपिसोड लेकर आऊंगा, साधारणीकरण का सिद्धांत। इनका मानना है कि सामाजिकों द्वारा रस का भोग होता है, इसलिए यह मत भुक्तिवाद कराता है। मतलब सामाजिक मतलब जो दर्शक है, जो श्रोता है या पाठक है, वही रस का भोग करते हैं, तो इसलिए इनके मत को भुक्तिवाद कहलाता है। मतलब रस का रस को महसूस करते हैं, उसका भोग करते हैं। आचार्य भट्टनायक ने अभिधा, भावकत्व और भोजकत्व नामक तीन व्यापारों की कल्पना की है। इन्होंने तीन व्यापार, इनका कहना है कि तीन प्रकार के व्यापार कार्य होते हैं, अभिधा, भावकत्व और भोजकत्व। और भावकत्व व्यापार को वे साधारणीकरण कहते हैं। तीन प्रकार के कार्य होते हैं, तो भावकत्व नाम का जो व्यापार है उसके इन्होंने साधारणीकरण कहते हैं। तथा इस व्यापार से विभाववादी अपने पराये की भावना से मुक्त होकर सामान्यीकृत हो जाते हैं। मतलब जैसे दर्शक जो देख रहा है, कृष्ण लीला को देख रहा है दर्शक, तो माता यशोदा उसको बहुत छोटे छोटे बच्चे हैं, भगवान कृष्ण एकदम शिशु हैं, उनको प्यार कर रही है माँ, तो उनके मन में जो वात्सल्य का भाव है, जो नंद जी उसको प्यार कर रहे हैं, जो वात्सल्य का भाव है, तो ऐसे जो दर्शक अथवा श्रोता है सोचते हैं कि ये मेरा ही बच्चा है, मैं इसको प्यार कर रहा हूँ, तो मतलब मेरा बच्चा है कि दूसरे का बच्चा है, ये ये भावना खत्म हो जाती है, जनरलाइज हो जाता है। यही बोलता है साधारणीकरण। इनके अनुसार संयोग का अर्थ क्या होता है? भोज्य भोजक संबंध, तथा निष्पत्ति का अर्थ है भुक्ति या उपभोग। भोज्य भोजक ऊपर बता चुका हूं आपको, ये सब याद करने वाली चीजें हैं, समझने वाली चीजें नहीं है। निष्पत्ति का अर्थ होता है भुक्ति या उपभोग करना, रस को भोग करना, रस को महसूस करना। इस निष्पत्ति का तात्पर्य क्या है? किसी आनंद की अवस्था को, रस को महसूस करना या उसको उपभोग करना। इसके अनुसार रस की स्थिति प्रेक्षक मतलब दर्शक सहृदय सामाजिक में होती है। इन्होंने तीसरा सिद्धांत दे दिया कि रस कहाँ उत्पन्न होगा, रस कहाँ पर होगा, तो जो दर्शक है, जो श्रोता है, जो प्रेक्षक है, जो सहृदय है, जो सामाजिक है, वहां पर रस की स्थिति होगी। मतलब उसका पोजीशन कहां पर होगा? यहां पर होगा, इसके हृदय में। अब आचार्य अभिनव गुप्त ने एक नया सिद्धांत दिया हुआ, देखते हैं आइए। आचार्य अभिनव गुप्त किस दर्शन से प्रभावित हैं? शैव दर्शन से प्रभावित हैं। सारे परीक्षाओं में आने वाले प्रश्न मैंने यहाँ पर समेट लिया है, इसलिए हो सकता है यह एपिसोड थोड़ा लंबा हो, लेकिन यदि आपने इसको देख लिया तो किसी भी परीक्षा में आपको पूरे प्रश्नों के जवाब यहाँ पर मिल जाएंगे।
आचार्य अभिनव गुप्त का दर्शन शैव दर्शन से प्रभावित है। आचार्य अभिनव गुप्त का मत अभिव्यक्तिवाद कहलाता है। अभिव्यक्ति मतलब एक्सप्रेस करना, चीजों को अभिव्यक्त करना। वे रस को अभिव्यंजना का व्यापार मानते हैं, व्यंग्य या व्यंजक भाव मानते हैं। अभिव्यंजन अभिव्यंजना का व्यापार मतलब एक्सप्रेस करना चीजों को, व्यंग्य व्यंजक भाव। व्यंग्य क्या होता है? शब्द की व्यंजना शक्ति द्वारा निकला अर्थ। जैसे आप किसी को बोल रहे हैं कि वास्तव में कोई व्यक्ति अच्छा नहीं दिख रहा है, उसको बोल रहे हैं क्या बात है आज तो चमक रहे हो, आज तो बहुत ही स्मार्ट लग रहे हो, जबकि वह उल्टा है। यह हो गया व्यंग। या फिर आंतरिक भाव प्रदर्शन, व्यंजक मतलब आंतरिक भाव प्रदर्शन या आंतरिक भाव प्रदर्शन करने वाली चेष्टा या हाव। या किसी दूसरे को आप इस टाइप से देख रहे हैं, व्यंग्यात्मक नजरों से देख रहे हैं, अरे क्या कैसे कुछ भी फालतू पहन के आ जाता है, मतलब आपकी नजरों से पता चल रहा है कि पसंद नहीं कर रहे हो, तो यह हो गया व्यंजक हो गया, आंतरिक भाव आपने एक्सप्रेस कर दिया। तो ये इस उदाहरण से समझ सकते हैं हम लोग। जैसे जल के छींटे देने से मिट्टी में व्याप्त गंध व्यक्त हो जाती है। मतलब जब बारिश के दिनों में आपने देखा होगा, जब शुरू शुरू जब बारिश होती है तो मिट्टी की जो सौंधी खुशबू हमको महसूस होने लगती है, और खुशबू हमको महसूस होती है कि मिट्टी की सौंधी खुशबू आ रही है, तो वास्तव में वह खुशबू मिट्टी में पहले से विद्यमान है, लेकिन जब उस पर पानी की बूंदें पड़ती है तब वह खुशबू हमको महसूस होती है। वैसे जो धरती है, धरती के अंदर में बीज दबे रहते हैं और जब अनुकूल परिस्थिति पाते हैं तो अंकुरित हो जाते हैं। जैसे भी आम की गुठलियां आपने इकट्ठा की होगी, अभी आप जब बारिश का दिन है आप उसको लगा देंगे जमीन में तो देखेंगे दस पंद्रह दिन में उनमें से आम की कोपलें निकलने लगती है। आप प्रयास करके देखिएगा, तो उसमें जीवन के अंकुर तो उसमें पहले से विद्यमान है, लेकिन जब उसको अनुकूल परिस्थिति मिल गई, वो मिट्टी के नीचे दबा हुआ है, फिर बारिश हो गई, कुछ दिन बारिश रुक गई, उमस हो गई, फिर वह अनुकूल परिस्थितियां पाकर वह धीरे धीरे अंकुरित होने लगता है। तो उसमें संभावना पहले से विद्यमान थी। उसी प्रकार सहृदय के मन में रति, शोक, निर्वेद आदि स्थायी भाव बीज की तरह पड़े रहते हैं। नाटक या कविता देखने या पढ़ने से काव्य प्रतिपादन के आधार पर अनुकूल परिस्थिति पाकर सहृदय का स्थायी भाव अभिव्यक्त हो जाता है। यही अभिव्यक्तिवाद अभिव्यक्तिवाद है। तो अभिव्यक्तिवाद क्या है? मतलब जो सहृदय सामाजिक प्रेक्षक या दर्शक है उसके मन में स्थायी भाव पहले से विद्यमान होते हैं, लेकिन जब वह अनुकूल परिस्थितियां उसको मिल जाती है तब उसके मन में जो स्थायी भाव है रस रूप में परिणत परिणत हो जाते हैं, बदल जाते हैं। चाहे वह नाटक देख रहा है या कविता देख रहा है, तो उसके मन में जो पहले से विद्यमान स्थायी भाव है वही रस रूप में परिणत हो जाता है या अभिव्यक्त हो जाता है। उसको वह अभिव्यक्त भी कर देता है कि मैं बहुत खुश हूं, मुझे बहुत अच्छा लगा। इस प्रकार सहृदय के वासना रूप में विद्यमान निरंतर विद्यमान स्थायी भाव विभाव आदि के संयोग से अभिव्यक्त हो जाते हैं, एक्सप्रेस हो जाते हैं कि वह आनंदित महसूस करने लगता है और उसको अभिव्यक्त भी करने लगता है। तो रस कहाँ पर होता है? यहाँ पर इसके हिसाब से, इनके हिसाब से रस सहृदय सामाजिक के हृदय में व्याप्त होता है। तो रस कहाँ पर होता है? जो दर्शक है, जो श्रोता है, जो प्रेक्षक है, जो सहृदय है, जो सामाजिक है, ये सब एक शब्द है, इनके हृदय में रस होता है। और अभिनव गुप्त के अनुसार रस का निष्पत्ति का अर्थ क्या होता है? निष्पत्ति निष्पत्ति का अर्थ होता है अभिव्यक्ति।
एक्सप्रेस करना, चीजों को अभिव्यक्त कर देना। और संयोग का अर्थ क्या होता है? व्यंग्य और व्यंजक संबंध। तो इनके अनुसार रस की स्थिति कहाँ पर होती है? सहृदय सामाजिक के हृदय में होती है। रस कहाँ पर उत्पन्न होता है? सहृदय सामाजिक, प्रेक्षक, दर्शक, श्रोता, पाठक, इनके हृदय में रस की उत्पत्ति होती है, रस की स्थिति होती है। रस संप्रदाय के समर्थक आचार्य कौन कौन से हैं? यह भी परीक्षा में आने वाला प्रश्न है कि कौन से आचार्यों ने रस संप्रदाय को समर्थन दिया है। रस संप्रदाय के समर्थक आचार्यों में आचार्य भरत मुनि, आचार्य अभिनव गुप्त, आचार्य विश्वनाथ, आचार्य मम्मट, पंडित राज जगन्नाथ, आचार्य भट्ट लोल्लट, आचार्य शंकुक, आचार्य भट्टनायक आदि के नाम लिए जा सकते हैं। यह सारे आचार्य, इन्होंने रस संप्रदाय को समर्थन दिया है। अब रस को काव्य की आत्मा क्यों कहा जाता है, आइए देखते हैं। क्या रस वास्तव में काव्य की आत्मा है कि नहीं? काव्य को पढ़ते या सुनते समय हमें जिस आनंद की अनुभूति होती है उसे ही रस कहते हैं। काव्यानंद को ब्रह्मानंद सहोदर क्या कहा गया है? ब्रह्मानंद सहोदर मतलब ब्रह्मानंद या परमानंद। ये ईश्वर के प्रति जो आनंद होता है, उसके प्रति हमारे मन में जो भक्ति होती है, जो श्रद्धा के भाव होते हैं, तो उसको हम शब्दों में अभिव्यक्त नहीं कर सकते। उसी प्रकार रस की जो अनुभूति होती है वह भी अलौकिक होती है, ब्रह्मानंद के समान होती है, इसलिए ब्रह्मानंद सहोदर कहा गया है। तो इसको सिर्फ महसूस किया जा सकता है, एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता। पाठक या श्रोता के हृदय में स्थित स्थायी भाव ही रस रूप में परिणत होकर उसे आनंद प्रदान करता है। तो रस कोई अलग से चीज नहीं है। वास्तव में पाठक या श्रोता या दर्शक के मन में जो स्थायी भाव पहले से विद्यमान है, वही अनुकूल परिस्थितियां पाकर क्या हो जाते हैं, रस रूप में बदल जाते हैं, परिणत हो जाते हैं और उसको आनंद प्रदान करते हैं। रस को काव्य की आत्मा या प्राण तत्व माना गया है। जैसे हमारे शरीर में जो प्राण का महत्व है, वैसे ही काव्य में काव्य की आत्मा कौन है? रस है। रसहीन काव्य निर्जीव है, अतः रस के बिना काव्य का अस्तित्व ही नहीं। तो जैसे प्राण के अभाव में शरीर व्यर्थ है, शरीर व्यर्थ है, उसी प्रकार रस के अभाव में कोई रचना काव्यत्व से रहित हो जाती है। जैसे हमारा जो शरीर है, जब तक हमारे शरीर में प्राण है तभी तक हमारे जब तक हमारे शरीर में प्राण है तभी तक हमारे शरीर का महत्व है, और जैसे ही इसमें इससे प्राण खत्म हो जाता है तो वह मिट्टी बन जाती है, कोई मतलब ही नहीं रहता शरीर का। वैसे ही जिस काव्य में रस नहीं है, रसहीन काव्य क्या है, वो निर्जीव शरीर के समान है। तो रस काव्य की आत्मा है। रस ही कविता को प्राणवान बनाता है और पाठक या श्रोता को आनंद मग्न करके भाव समाधि में पहुंचा देता है। तो रस के कारण ही कोई काव्य जीवंत हो जाता है, और जब उस काव्य को कोई पाठक पढ़ता है या श्रोता सुनता है तो वह आनंद मग्न हो जाता है और एक प्रकार से वह समाधि की अवस्था में पहुंच जाता है। उसे अपने पराये का भाव नहीं रहता, बिल्कुल एक अलग ही दुनिया में, उस आनंद की दुनिया में वह चला जाता है। अतः रस को काव्य में सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व माना जा सकता है। अब यह काव्य का अंतरंग तत्व है, बहिरंग तत्व नहीं है।
तो ये जो रस है, जैसे हमारे शरीर में क्या है, हमारी आत्मा अंतरंग तत्व है, और हम अपने शरीर को सजाने के लिए क्या करते हैं, बढ़िया खूबसूरत कप, अच्छे अच्छे कपड़े पहनते हैं, अपने शरीर को सजाते हैं। तो ठीक वैसे ही है, जैसे हमारे शरीर की जो हमारी जो आत्मा है वह अंतरंग तत्व है, और जो वेशभूषा हम जो धारण करते हैं वह बहिरंग तत्व है। बाहर से हम पहन के ओढ़ के अपने आप को और खूबसूरत दिखा रहे हैं हमारे शरीर को। तो शरीर का अंतरंग तत्व क्या हो गया, जैसे काव्य हमारा शरीर है, काव्य का अंतरंग तत्व क्या हो गया, रस हो गया। और जिसमें अलंकार वगैरह जब हम डाल रहे हैं बाहर से, वो अलग चीज है, बाहरी चीजें। तो काव्य रस काव्य का अंतरंग तत्व है, बहिरंग तत्व नहीं है, बाहरी तत्व नहीं है। अतः अलंकार आदि की भांति यह काव्य की शोभा नहीं बढ़ाता, अपितु शोभा उत्पन्न करता है। तो यह अलंकार जैसे हमारे काव्य की शोभा बढ़ाने वाली चीजें हैं, तो यह काव्य यह शोभा नहीं बढ़ाता बल्कि उसको उत्पन्न करता है, शोभा को उत्पन्न करता है, पैदा करता है। काव्य के अन्य सभी तत्व रस के ही उपादान है। काव्य के जितने भी हमने अन्य तत्व हम जो देखते हैं, पढ़ते हैं, रस, छंद, अलंकार, रस को छोड़कर अलंकार अगर अन्य जो भी चीजें हैं वे इसी के उपकरण है। अतः निर्विवाद रूप में रस ही काव्य का सर्वप्रमुख तत्व या काव्य की आत्मा है। तो इस प्रकार संक्षेप में हम कह सकते हैं कि रस ही काव्य की आत्मा है, बाकी सभी चीजें उसके उपकरण है काव्य के। तो काव्य की आत्मा यदि पूछा जाए तो रस है। रस की विशेषताएं और रस का स्वरूप। अब हम रस का स्वरूप, मैं आचार्य विश्वनाथ का उल्लेख किया था, तो इन्होंने इसका स्वरूप निर्धारण किया है कि किस प्रकार का रस का स्वरूप होता है, इसकी क्या क्या विशेषताएं होती है। आचार्य विश्वनाथ ने रस की अनेक विशेषताएं बताई हैं जो रस के स्वरूप का निर्धारण करती हैं। तो रस कैसा होता है? जिसका आस्वादन हो वह रस है, सहृदय ही रस का आस्वादन कर सकता है। मतलब जिसको हम महसूस कर सकते हैं, जिससे हमको आनंद की अनुभूति होती है, वही रस है। और जो सहृदय सामाजिक है, जो इमोशनल व्यक्ति है, वही रस का आस्वादन कर सकता है। जो हार्टलेस है, जो बहुत क्रूर है, कुटिल है, वो क्या रस को महसूस करेगा। उसी प्रकार रस की उत्पत्ति सतोगुण के उद्रेक अर्थात प्रचुरता से होती है। अर्थात सांसारिक राग द्वेष से मुक्त चित्ती विशुद्धता निर्मलता की सतोगुण की स्थिति है जिसमें रस उत्पन्न होता है। सतोगुण क्या होता है? अच्छे सरल अच्छे और सरल कर्मों की ओर प्रवृत्त करने वाला गुण। और यदि कोई व्यक्ति व्यभिचारी है या फिर चोरी है, कपटी है, दुष्प्रवृत्ति का है, उसके मन में दिन भर कुछ कुछ चल रहा है कि शेयर मार्केट में क्या चल रहा है, कि आज मैं जैसे कितना मतलब मैंने मैंने कमाई की, बिजनेस करा, तो उधर उसका ध्यान है, किन्हीं और चीजों में ध्यान है, मतलब लूटपाट चोरी वोरी वाली ये सब वाले मामले में उसका ध्यान है, या जो रिश्वतखोरी कर रहा है उसका ध्यान उधर है, तो ऐसे में वो रस को महसूस नहीं करेगा। तो रस की उत्पत्ति कब होगी? जब सांसारिक मोह माया राग द्वेष से हमारा मन निर्मल हो जाता है, उससे मुक्त हो जाता है। सांसारिक राग द्वेष जो है, घमंड है, गर्व है और दूसरे के प्रति निंदा, राग द्वेष जो है, इन सब से दूर हो जाता है हमारा मन। तो हमारा मन सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण, तीन गुण होते हैं, पता है आपको। सतोगुण, तो सतोगुण क्या होता है? सर्वश्रेष्ठ गुण होते हैं जो हमको अच्छे और सरल कार्य पर प्रवृत्त करते हैं। तो जब हमारे मन में सतोगुण की प्रचुरता हो जाती है, प्रचुर मात्रा में यह उत्पन्न हो जाता है और हमारा हृदय, हमारा मन राग और द्वेष से मुक्त मुक्त हो जाता है, तभी हमको रस की अनुभूति होती है। रस ब्रह्मानंद सहोदर है, रस लौकिक है, इसकी व्याख्या नहीं की जा सकती, इसको महसूस ही किया जा सकता है बस। रस अलौकिक है, इस दुनिया की चीज नहीं है रसानुभूति।
अर्थात रस ऐसी चेतना है जिसमें व्यक्ति की चेतना विलीन हो जाती है, अपने पराये का बोध नहीं रहता। तो रस के व्यक्ति की चेतना विलीन हो जाती है। जैसे कि हम वो माता यशोदा और हम जैसे कृष्ण का, भगवान कृष्ण का हम लोग उदाहरण देखते हैं, तो माता यशोदा के मन में उनके प्रति जो वात्सल्य भाव है, तो हम सभी चीजों से मुक्त हो जाते हैं। हमको लगता है कि हम अपने बच्चे को प्यार में कर, प्यार कर रहे हैं गोद में उठाकर। तो व्यक्ति की खुद की चेतना कि नहीं नहीं मेरा बच्चा नहीं है तो मैं नाटक देख रहा हूँ या तो मैं फिल्म देख रहा हूँ, ऐसा नहीं, हमारी चेतना उनके साथ विलीन ही हो जाती है, गायब हो जाती है। रस चिन्मय अर्थात ज्ञान स्वरूप है, मतलब यह रस चिन्मय है। ज्ञान, जैसे हमको ज्ञान की जब हमको चेतना होती है कि यह ज्ञान स्वरूप है, तो उसी प्रकार का यह भी ज्ञान से संबंधित है। और रस स्वप्रकाशानंद है, अर्थात रस इंद्रिय सुख की अनुभूति मात्र नहीं है, यह एक वह एक प्रकार का परिष्कृत आनंद है। रस मतलब हमको खुद हमको सिर्फ आनंद की अनुभूति नहीं होती, सिर्फ इंद्रिय सुख की अनुभूति नहीं होती कि हमारी इंद्रियां संतुष्ट हो जा रही है, बल्कि यह एक प्रकार का ऐसा आनंद है जिसको हम शब्दों में बयान नहीं कर सकते। कि किसी फिल्म को देखकर तुमको कैसा लगा तो अच्छा लगा तो अच्छा कैसा अच्छा लगा आप नहीं बता पाएंगे, बहुत अच्छा लगा, ठीक है। रस अखंड है, रस अखंड है मतलब जब रस की अनुभूति हमको जब रस की अनुभूति हमारे मन में होती है तो कोई और भावनाएं हमारे मन को स्पर्श नहीं कर पाती, उसमें किसी और के लिए जगह नहीं होती है। रस अखंड है। रस की अनुभूति तन्मयता की स्थिति में होती है। मतलब रस हमको कब महसूस होगा? जब हम पूरे डीपली मतलब इंग्रास हो जाते हैं, तन्मय हो जाते हैं किसी चीज को देखने में। जैसे हम कहीं पर जा रहे हैं, किसी फूल को देखे हमने बिल्कुल तन्मय हो गए, पक्षी को देखे, चिड़िया को देखे, या फिर हम कहीं पर गए हैं किसी नाटक को देख रहे हैं, फिल्म में देख रहे हैं, बिल्कुल पूरी तरह से हम उसमें डूब गए हैं, उसको बोलते हैं तन्मयता की स्थिति। आसपास क्या हो रहा है हमको उसका ध्यान नहीं रहता। रस लोकोत्तर चमत्कार प्राण है, अर्थात रस एक अलौकिक अनिवर्चनीय स्थिति है। मतलब रस की अनुभूति अलौकिक होती है जिसे शब्दों में व्यक्त नहीं किया जा सकता, मतलब वही इस लोक से संबंधित नहीं है, दूसरे लोक से संबंधित है, उसमें हम तन्मयता की स्थिति में इसकी अनुभूति होती है, इसलिए इसकी व्याख्या नहीं की जा सकती क्योंकि यह अलौकिक है। अब निष्कर्ष रूप में हम कह सकते हैं, निष्कर्ष लिखना बहुत जरूरी रहता है परीक्षा में। ऊपर आपने जिन भी बिंदुओं को लिखा है उसको संक्षेप में लिखना ही निष्कर्ष कहलाता है। प्रस्तावना से लेकर अभी तक आपने जिन भी बिंदुओं के बारे में ऊपर चर्चा किया है उनको संक्षेप में बता देना निष्कर्ष है। प्रस्तावना शब्द लिखने की जरूरत नहीं रहती परीक्षा में, लेकिन निष्कर्ष लिखना आपको अनिवार्य होता है। ये निष्कर्ष जो हेडिंग है ना, इसको डाल के लिखना बहुत ही जरूरी है, तभी आपको परीक्षा में अच्छे अंक मिलेंगे। और हमेशा जब भी आप उत्तर लिखते हैं पॉइंट वाइज लिखिए। कई बार छात्र मेरे को पूछते हैं कि सर आपके नोट्स बहुत लंबे लंबे होते हैं, हम लोग क्या करें? तो मेरे नोट्स इसलिए लंबे होते हैं कि मैं बिल्कुल माइन्यूट डिटेल में समझाता हूं आपको एक एक चीज, इसलिए मेरे नोट्स लंबे हो जाते हैं। परीक्षा में आप क्या उसको छोटा कर लीजिए, लेकिन जो पॉइंट्स मैं इंक्लूड करता हूँ, जितने पॉइंट्स मैं बता रहा हूँ उसको कभी मत छोड़िए। पॉइंट्स आपको लिखना बहुत ही जरूरी है और कम शब्दों में उसकी व्याख्या कर दीजिए।
तो अतः यह कहा जा सकता है कि रस अलौकिक होता है। अलौकिक मतलब इस लोक का नहीं, दूसरे लोक का। रस की यह अलौकिकता साधारणीकरण व्यापार के कारण होती है। साधारणीकरण मैं आपको बता चुका हूं, बाद में अलग एपिसोड लेकर आऊंगा। मतलब जो फीलिंग्स और इमोशंस हैं जो कैरेक्टर के, वही जनरलाइज हो जाते हैं। कवि की भावनाएं हमको अपनी भावनाएं लगने लगती है, है ना, या फिर जो पात्रों की भावनाएं हमको लगता है कि हमारी भावनाओं को यह वहां पर वो दे रहे हैं, शब्द दे रहे हैं। तो यह व्यापार न केवल सामाजिक को साधारणीकृत करता है, अपितु उसे देश काल के बंधनों से भी मुक्त करता है। जैसे हमको विदेशी फिल्में भी देखते हैं तो हम यहाँ उसमें इतने हम लोग तन्मय हो जाते हैं कि हमको पता नहीं चलता कि हमारे देश की फिल्म है कि विदेश की फिल्म है। तो हमको लगता है कि हम भी उसी देश के हिस्से हैं, उसी मूवी के हिस्सा बन जाते हैं। यह साधारणीकरण उस अवस्था का सूचक है जिसमें सामाजिक का तादात्म्य कवि की अनुभूति के साथ हो जाता है। तो साधारणीकरण कौन सी अवस्था का सूचक है? जैसे किसी कवि ने कोई कविता लिखी तो कविता की कवि की जो भावनाएं हैं, उसका जो तादात्म्य है, जो हार्मनी है, वह किसके साथ हो जाता है? पाठक या श्रोता के साथ हो जाता है। तो यही जब कवि की अनुभूति पाठक या श्रोता की अपनी अनुभूति बन जाती है तब इसे कहा जाते हैं साधारणीकरण। मतलब मुझे आपको यह लगने लगे कि यह कवि की अनुभूति नहीं, मेरी अनुभूति है। कवि की अनुभूति को जब आप अपनी अनुभूति बना लेते हैं, आपको वह अपनी अनुभूति महसूस होने लगता है। तो यही साधारणीकरण उस अवस्था का सूचक है। तथा नट की अनुभूति से वह एकाकार होकर रसास्वादन अनुभव करने लगता है। इसी प्रकार जैसे जो पात्र है, जैसे कोई हीरो है, जैसे आप दृश्यम फिल्म देख रहे हैं तो वहां पर जो अजय देवगन जी हैं तो उनका उनके रूप में आप अपने आप को कल्पना करने लगते हैं कि मैं हीरो इस फिल्म का। तो या उसे अनुभूति या उनके जो फीलिंग्स और इमोशंस है कि ठीक किया उसने जो भी किया पात्र ने, तो उसकी अनुभूति से आप एकाकार हो जाते हैं कि वैसी स्थिति में कोई पिता वही काम करता है। दृश्यम पार्ट वन या पार्ट टू भी आ चुका है, आप देख सकते हैं। इसके बाद रसा रसानुभूति शब्द व्यवहार का विषय न होकर संवेदन मात्र है। मतलब रसानुभूति को हम शब्दों में नहीं बता सकते, सिर्फ महसूस कर सकते हैं, इमोशनल चीज है ये। रस ना प्रत्यक्ष है ना परोक्ष है, अलौकिक है। न तो हमको सामने दिखाई देता किसी भी प्रकार से, यह अनुभूति का विषय है इसलिए अलौकिक है, इसको सिर्फ महसूस किया जा सकता है। रस का साक्षात्कार अनुभूति के रूप में होता है, मतलब आदमी सिर्फ इसको महसूस कर सकता है। रसानुभूति अलौकिक है, इसको हम सिर्फ महसूस कर सकते हैं, शब्दों में नहीं बता सकते। इस प्रकार रस सिद्धांत काव्य सिद्धांत का काव्य का सर्वाधिक, भारतीय काव्य शास्त्र का सर्वाधिक महत्वपूर्ण सिद्धांत है तथा रस काव्य की आत्मा है। तो इस प्रकार थोड़ा ज्यादा वक्त लग गया, लेकिन आप लोगों ने इसे भली भांति समझ लिया होगा। तो इसलिए कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताएं कि मेरा यह आज का एपिसोड आपको कैसा लगा, और इसका नोट्स का लिंक पी डी एफ मैंने नीचे डाल दिया है, वहां पर जाकर देख लें। और मेरी पुनः गुजारिश है कि आप मेरी वेबसाइट पर जरूर जाएं, वैसे ही बेहतरीन कंटेंट आपको वहां पर मिलेंगे, खासकर परीक्षा के दृष्टिकोण से जो बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके लिए। उसका लिंक भी मैं यहाँ पर नीचे दे दिया हूँ। मैं अपने टेलीग्राम चैनल का भी लिंक दे दिया हूँ ताकि आप मुझसे जुड़ सकें। यदि मुझसे आपको संवाद करना है तो नीचे टेलीग्राम का लिंक है, वहां पर आप कोई मैसेज डालेंगे टेलीग्राम में तो मैं जरूर आपका जवाब देता हूँ। और वेबसाइट को आप जरूर फॉलो करें ताकि मुझे भी पता चले कि मेरे कितने दर्शक वहां पर हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।